दुनिया भर में बहुत सारी ऐसी पैरनॉर्मल घटनाएं हुई हैं जिनमें से 19% घटनाएं अक्सार रात में देखी गई हैं जिनको हम अपने रिलिजन के हिसाब से अलग रेक नामों से जानते हैं लाइक भूत प्रेत इस्प्रीट और आत्माएं लेकिन क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि ये पैरनॉर्मल घटनाएं रात के वक्त ही ज्यादा क्यों होती है और इसके पीछे का लॉजिक क्या है तो इसके पीछे का साइंटिफिक लॉजिक है कि भूतों को अपना अस्तितु दिखाने के लिए इनर्जी की जरूत पड़ती है क्योंकि किसी भी इनसान के मरने के बाद उसकी आत्मां एनर्जी में कनवर्ट हो जाती है और अलबर्ट आइस्टान के मताबिक इनर्जी इस दुनिया से कभी भी खतम नहीं होती है इनर्जी सिर्फ एक फार्म से दूसरे में चेंद हो सकती है और रात में दिन के मुकाबले Electromagnetic disturbance कम होता है क्योंकि रात में Electromagnetic device यूज बहुत ही कम होता है जिसकी वजे से भूतों को अपना अस्थितों दिखाने के लिए दिन के मुकाबले रात में अच्छी उर्जा मिलती है जिसकी वजे से हमें रात में भूतों वाली घटनाएं जादा देखने को मिलती है नीचे कमेंट करके बताएं कि आपका भूतों के बारे में क्या ओपिणियन है और अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओन कर ले